नमस्कार, दूरदर्शन के सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। भारत को विशेष रूप से त्योहारों के देश के रूप में जाना जाता है। हर दिन कोई न कोई यहाँ त्योहार होता है और ये जो समय है, इस समय अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर का जो समय है, इस समय तो ये कहा जाता है कि त्योहारों की एक लगातार श्रृंखला चलती है। जिस प्रकार से दीपावली का समय आता है, नवरात्रि का समय आता है, विजयादशमी आती है, दीपावली का भी जो त्यौहार है वो काफ़ी लंबे समय तक अनेक छोटे बड़े त्यौहार इसके आगे और पीछे मनाए जाते हैं। लेकिन इस बार जो ये त्योहारों का समय है, ये समय भी एक विशेष समय बन गया है और वो विशेष इसलिए बन गया है क्योंकि पिछले आठ दस महीने में पूरा विश्व जिस प्रकार से कोरोना की महामारी से जूझ रहा है, तो इस Corona Kal में त्योहार का जो समय है उसमें हमें क्या विशेष सावधानियां रखनी चाहिए, किस प्रकार से कुछ परिवर्तन हमारे को करने चाहिए, Corona Kal aur Tyohar, इसी विषय पर चर्चा करने के लिए आज हमारे स्टूडियो में पधारे हैं डॉक्टर योगेश जी यादव। योगेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। Dr. Yogesh ji Yadav associate professor हैं paediatric medicine, SMS medical college और जेकेलोन अस्पताल में आप सेवाएं देते हैं। और विशेष बात यह भी है कि जब से खासतौर पर जयपुर में, राजस्थान में जब से ये कोरोना का कहर जब से आया है, तब से प्रारंभ से इस बीमारी को लेकर, उसके उपचार को लेकर अनेक प्रकार के आपने प्रयोग भी किए हैं, रिसर्च भी आपने की है, इसके उपचार में भी आपकी भूमिका बहुत बड़ी भूमिका रही है। डॉक्टर साहब, सबसे पहले आपसे जानकारी ये चाहेंगे कि जिस प्रकार से ये त्योहारों का समय है, लगातार एक के बाद एक त्यौहार आ रहे हैं, लोगों का बाहर बाजार में भी निकलना होता है, घर परिवार में भी लोगों का आना जाना रहता है, लेकिन कोरोना की महामारी के इस दौर में, त्योहारी सीजन में किस प्रकार की क्या विशेष सावधानियां रखी जानी चाहिए?
सबसे पहले तो मैं आप सब लोगों को आने वाले दीपावली के त्यौहार के लिए हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं और आशा करता हूं कि आप इस कोरोना महामारी से बचे रहेंगे। आ, सारे दर्शकों से मेरा ये अनुरोध है कि जिस प्रकार दुनिया में आपने अभी खबरें देख रही होंगे कि इटली है, ग्रीस है, जर्मनी है, फ्रांस है, यहाँ पे कोरोना की दूसरी लहर आ रही है।
जी।
वो दूसरी लहर वापस ये हमें इंगित कर रही है कि अगर हम कभी कहीं पे भी अगर चूके तो जो हमने अब तक कोरोना में जो अचीवमेंट लिया है वो वापस सारा हमारा प्रयास थोड़ा सा विफल हो जाएगा, प्रयास कहीं विफल नहीं हो जाए।
विफल नहीं हो जाए। जी।
तो हमें त्योहारी सीजन में कुछ विशेष सावधानियां बरतनी पड़ेंगी। दीपावली पाँच दिन का त्यौहार है, तो आप पांच चीज़ें प्रमुखता से ध्यान रखें।
जी।
पहली चीज़, फॉलो द ऑल प्रिकॉशंस, मतलब हमें वो सारी सावधानियां रखनी है कि जैसे हमारे घर में कोई मेहमान आते हैं या हम कहीं मिलने जाते हैं तो हम मास्क लगा के जाएं, हमारे हाथों को बार बार धोएं, हैंड सैनिटाइजर का यूज़ करें, पहली प्रिकॉशन। दूसरी बात, do not ignore symptoms.
हम्म।
यार मेरे तो हल्की सी जुकाम ही है, मेरे तो बुखार ही तो हुआ था, गला ही तो ख़राब है, ऐसी चीज़ें आगे जाके तकलीफ़ दे सकती हैं।
जी। हम्म।
हो सकता है आपको नहीं दें, लेकिन आपके जो परिवार में जो बुज़ुर्ग हैं उनको दे सकती हैं। तो अगर आपके हल्के से भी कोई किसी तरह के लक्षण हैं तो आप तुरंत अपना चेकअप कराएं। राजस्थान सरकार की तरफ से काफ़ी जगह ये चेकअप बिल्कुल मुफ्त है, तो सरकारी योजनाओं का लाभ उठाएं और इसको इग्नोर नहीं करें।
हम्म।
तीसरी बात, अवॉइड अजम्पशन। हम क्या सोचते हैं कि मेरे तो नहीं होगा, पहले से ही हम कुछ संभावनाओं को सोच के चलते हैं, वहाँ हम सबसे बड़ी मात खाते हैं कि आ, मैं तो बिल्कुल हट्टा कट्टा हूँ, मेरे कोरोना क्या कर लेगा।
हम्म। जी। हम्म।
ये जो लापरवाही जो है ये कई बार घातक होती है।
ये घातक हो जाती है।
मेरा दोस्त ही तो आया है, मेरे भाई तो मिलने आया है, तो कोरोना आपस में कम्युनिटी स्प्रेड हो चुका है, तो आपस में कोरोना अपने मिलने वालों से ही हमें फैलेगा, या हम अगर हमारे हुआ तो हम हमारे मिलने वालों को भी फैलाएंगे, हमारे जो नियर एंड डियर हैं उनको ही हम फैलाएंगे।
हम्म। हम्म। जी।
तो इस चीज़ का ध्यान रखें। इसके अलावा किस तरह से हम उनको अभिवादन करते हैं इसका विशेष ध्यान रखना है। चरण स्पर्श या गले मिलना, इसको थोड़ा सा दूर रखें।
जी। रोकना। जी।
हम हिंदुस्तानी हैं, प्रणाम की महत्ता तो पूरा देश के अलावा पूरा संसार मान चुका है, लेकिन अभी जब तक कोरोना चले तब तक सबको नमस्ते या प्रणाम ही रखें।
जी। जी।
चरण छूना या गले मिलना थोड़ा सा अवॉइड अभी त्योहारी सीजन में हमें करना चाहिए।
जी।
आखिरी बात, मेरा बच इस बात को मैं मेरे घर में भी कई बार सुनने को मिल जाता है। मेरा बच्चा छोटा है, उसने कहा पापा बहुत दिन हो गए बाहर तो खाना खाने गए ही नहीं।
हम्म। हम्म।
तो ये त्योहारी सीजन में कहीं अपन बाहर का खाना नहीं खाएं।
जी।
बाहर खाना खाने का मतलब आप घूमने जाएंगे, दस लोगों लोगों के कांटेक्ट में आएंगे, आपको नहीं पता कि जो यूटेंसिल यूज हुए हैं या जो खाना यूज हुआ है उसको किसने कैसे बनाया है।
हम्म।
तो त्यौहार के दिन घर की बनी हुई मिठाई खाएं, घर के बने हुए जो खाद्य पदार्थ अगर यूज़ लेंगे तो हम कोरोना से बचे रह सकते हैं। तो ये बात याद रखें कि पाँच दिन के त्यौहार में पांच बातें विशेष सावधानी से हम रखें।
तो त्योहारी सीजन में डॉक्टर साहब ने बताया कि किस प्रकार से पांच विशेष बातों का हमें ध्यान रखना है और जिस प्रकार से ये कोरोना महामारी जिस प्रकार से बढ़ रही है उसमें अपने बचाव का तो ध्यान रखना ही है, साथ में ध्यान ये भी रखना है कि अन्य लोगों का भी बचाव रहे, औरों के माध्यम से हमारे अंदर ये संक्रमण नहीं फैले और हम भी इसको आगे बढ़ाने में सहायक नहीं हो। इन्हीं बातों का हमें विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ेगा। लेकिन डॉक्टर साहब, जिस प्रकार से आपने इस चर्चा में कहा कि लक्षण यदि होते हैं तो उनके प्रति लापरवाह नहीं रहें, ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है और इस बात को लेकर बहुत से लोगों में आज भी असमंजस की स्थिति है। कोई व्यक्ति, अनेक व्यक्ति इस प्रकार के समाज में मिल जाते हैं जो कहते हैं मैंने यहाँ जांच कराई मैं पॉजिटिव आया, दूसरी जगह कराई नेगेटिव आ गया।
तो किस प्रकार की जांच होती है और इसमें भी एक ही व्यक्ति सुबह और शाम को जांच करवाता है तो भी अंतर आता है, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, किसी भी बीमारी में एक पूरा क्लिनिकल स्पेक्ट्रम होता है।
जी।
हम ऐसा नहीं होता कि किसी बीमारी से पीड़ित हों तो हम या तो सारे लोग ही सीरियस होंगे या सारे लोग ही बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, ऐसा किसी बीमारी में नहीं होता।
हम्म, हम्म।
कोरोना भी ऐसा ही है। इसमें नॉर्मली 80% तक लोग बिना लक्षणों वाले या एसिम्टोमेटिक होते हैं।
जी।
इसके अलावा 15-16% लोगों के निमोनिया या खांसी या सांस में दिक्कत होती है।
हम्म।
3-4% लोग भर्ती की ज़रूरत पड़ती है और उनको ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है, आईसीयू की ज़रूरत पड़ती है, और 1% से भी कम लोग मृत्यु को प्राप्त होते हैं।
जी, अभी तो डर लोगों में बहुत था लेकिन कि इस प्रकार से, लेकिन आप बता रहे हैं कि 1% से भी कम लोग जो है।
हाँ, ऐसा नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल। अगर हम टाइफाइड, डेंगू, मलेरिया या टीबी की बात करें तो इनकी मोर्टेलिटी कोरोना से ज़्यादा है।
जी जी। हम्म,
तो कोरोना से डरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कोरोना में खास बात क्या है कि ये एक साथ पूरी पॉपुलेशन में फैलता है, तेज़ी से फैलता है।
बहुत तेजी से फैल जाता है।
यही बात इसको ज़्यादा घातक बनाती है दूसरी बीमारियों से, क्योंकि दूसरी बीमारियां तेज़ी से नहीं फैलती।
जी।
तो अगर हमारी हेल्थ केयर फैसिलिटी, हमारी सरकार एकदम से अगर बीमार इतने ज़्यादा बढ़ जाएंगे तो उनको मरीजों को संभालने में दिक्कत आएगी। लॉकडाउन का उद्देश्य भी यही था कि बीमारी कम तेज़ी से फैले और कम जगह फैले, ताकि हमारी हेल्थ केयर फैसिलिटी पे और बर्डन नहीं पड़े और हम इस बीमारी को जल्दी काबू कर पाएँ।
जी। जी।
अब ये तो हुई इसके लक्षणों की बात। अब अगर बात करते हैं हम जांच की, तो कोरोना की जो मेन जांच है उसका नाम है RT-PCR।
जी।
ये एक एंटीजन जांच है।
हम्म।
अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो आपको पता होना चाहिए कि ये वायरस जनित बीमारी है और वायरस जो है वो खुद सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी है।
हम्म, हम्म। कड़ी है, बाहर रहता है तो निर्जीव रहता है, अंदर जाता है तो सजीव हो जाता है।
इसमें शरीर में आता है तो सजीव है।
जी।
तो सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी होने के कारण से ये वायरस तभी आपके शरीर में जाके मल्टीप्लाई होगा जब इसको सजीव कोशिका मिलेगी।
हम्म।
अब इसमें एक RT-PCR नाम की जांच होती है जिसमें हम वायरस का RNA machine से बार-बार उसको रेप्लिकेट करते हैं, उसकी कॉपी बनाते हैं। तो उसमें कितने साइकिल चलाएं तब एक निश्चित संख्या वायरस के RNA की बनी, इसको बोलते हैं साइकिल थ्रेशोल्ड।
जी।
और ये साइकिल थ्रेशोल्ड अगर 35 से 38 के बीच में होता है तब हम कोरोना की जांच को पॉजिटिव मानते हैं। अब आप जैसे आपके मूल प्रश्न पे आते हैं कि कभी तो आदमी सुबह पॉजिटिव आ गया, शाम को नेगेटिव आ गया, तो असल में उसकी सीटी वैल्यू पे ध्यान देना चाहिए।
जी। हाँ, अलग-अलग जगह का। जी।
अगर मान लो उसकी सीटी वैल्यू सुबह 35 थी और शाम को 36 हो गई, तो 35 और या सुबह 34 थी और शाम को 37 हो गई, तो ये देखने में बड़ा अंतर नहीं लग रहा आपको, लेकिन 34 वाले को आप नेगेटिव पॉजिटिव, 34 वाले को आप पॉजिटिव बोलेंगे और 37 38 वाले को आप नेगेटिव बोलेंगे।
हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। नेगेटिव।
इसमें उल्टा होता है, जितनी सीटी वैल्यू कम होती है उतना ही पॉजिटिव उसको बोला जाता है।
जी।
ज़्यादा वायरल लोड होगा तो कम ज़्यादा वायरस होंगे, ऐसे समझें कि जितने वायरस होंगे उतने ही कम बार उस मशीन को चलना पड़ेगा। उतन, जैसे मान लो एक लाख कॉपी बनाने के लिए पहले से ही पच्चीस हज़ार वायरस हैं तो चार कॉपी में बन जाएगा, और अगर दस हज़ार वायरस हैं तो उसको ज़्यादा चलना पड़ेगा।
जी। ज़्यादा से
तो जितना सीटी वैल्यू कम होगा उतना ही शरीर में वायरल लोड ज़्यादा होगा।
जी।
तो अगर किसी आदमी का सुबह मान लो चौंतीस सीटी वैल्यू आया तो वो पॉजिटिव कहलाएगा, और शाम को सैंतीस आ गया तो वो नेगेटिव कहलाएगा।
जी।
तो यहाँ जरूरत इस बात की है कि हम सीटी वैल्यू पे ध्यान दें, न कि पॉजिटिव और नेगेटिव पे, क्योंकि वो लगभग लगभग बराबर सी बात है।
जी। जी।
दूसरी बात, कई बार हमें ये भी देखने को मिलता है कि साहब मैं तो ठीक हो गया लेकिन मेरी रिपोर्ट तो पॉजिटिव आ रही है।
हम्म हम्म। हम्म। ऐसा भी होता है।
ये भी ये भी कई बार हुआ है ऐसा।
हाँ जी।
इसका कारण क्या है कि असल में आप जो टेस्ट कर रहे हो ये उससे पूछा जाए कि उससे क्या कर रहे हो।
हम्म।
आप उस टेस्ट से ये पूछ रहे हो कि भैया आपके शरीर में आरएनए, जो वायरस का आरएनए है वो है या नहीं।
हम्म।
तो जो आरटीपीसीआर जांच है वो मृत आरएनए को भी पॉजिटिव ही देती है। तो अगर आपके शरीर में वायरस का मृत आरएनए भी अगर मिला तो भी रिपोर्ट पॉजिटिव ही आएगी।
तो जी।
इससे डरने की जरूरत नहीं है।
हम्म हम्म।
इलाज लक्षण आधारित होता है, न कि रिपोर्ट आधारित।
हम्म हम्म
अगर आपके शरीर में लक्षण है, आपके बुखार है, आपके कोई और समस्याएं हैं, तो उनका इलाज करवाइए।
जी।
रिपोर्ट पॉजिटिव और नेगेटिव से टेंशन नहीं लीजिए।
जी, तो डॉक्टर साहब का ये भी कहना है कि रिपोर्ट पॉजिटिव है या नेगेटिव उससे बहुत अधिक भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है। आपके लक्षण किस प्रकार के हैं, आप कैसा महसूस करते हैं और जैसे आपके लक्षण हैं उसी के आधार पर आपका उपचार होगा। डॉक्टर साहब, हम उपचार पर भी आगे और बातचीत करेंगे, लेकिन उसके पहले जानकारी आपसे ये चाहेंगे कि जिस प्रकार से त्यौहार का समय है, खासतौर पर दीपावली के आसपास का समय है, बड़े स्तर पर पटाखे चलाए जाते हैं और सरकार की तरफ से भी कुछ कानून की बात आ रही है, कोई गाइडलाइंस की बात आ रही है कि पटाखे नहीं छोड़े जाएं, उनसे जो धुआं निकलेगा उसके कारण तकलीफ हो सकती है। आपके माध्यम से जानकारी ये देना चाहेंगे दर्शकों को कि वास्तव में जो लोग पॉजिटिव हैं या पहले पॉजिटिव थे, अब नेगेटिव हो चुके हैं, अब सामान्य हैं, उनको वो जो पटाखों से धुआं निकलने वाला है उससे कितना खतरा हो सकता है?
आपने बिल्कुल सही प्रश्न पूछा विवेक जी। एक्चुअली ये वायरस हमारे फेफड़ों में जाके काफ़ी नुकसान पहुंचाता है, निमोनिया करता है। कई बार तो अगर हम सीटी स्कैन देखते हैं तो एसिम्टोमेटिक केस यानी बिना लक्षणों वाले केसों में भी सीटी स्कैन कराते हैं तो उसमें ग्राउंड ग्लास अपीयरेंस आती है।
जी।
जो मरीज ठीक हो चुके हैं उनमें लंग्स में फाइब्रोसिस मिलता है। मतलब आप इसको इस तरह से समझें कि आपके चोट तो लग गई है, चोट लग गई, घाव हो गया, अब आ घाव के ऊपर जो स्कैब आता है वो अब, अब घाव अभी हरा है, अगर उसको ऊपर हरे घाव के ऊपर दोबारा से चोट लग जाए तो कैसा महसूस होगा, वापस घाव आ जाएगा।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो वही चीज़ फेफड़ों के साथ में है कि आपके फेफड़े अभी अभी एक बीमारी से उभरे हैं, उसमें काफ़ी डैमेज हुआ है, उस फाइब्रोसिस हो चुका है, निमोनिया से वो रिकवर हुए हैं। तो जैसे ही वो फेफड़े में धुआं जाएगी या पटाखों की जो जहरीली गैस जाएंगी उनमें वापस तकलीफ पहुंचेगी, बढ़ से बढ़ जाएगी।
हम्म हम्म। बढ़ सकती है।
और साथ में जो अस्थमा के मरीज हैं खासकर, उनको तो वो ब्रोंको कॉन्स्ट्रक्शन के कारण से काफ़ी ज़्यादा समस्या आएगी।
जी। हम्म हम्म।
तो मेरा मानना तो ये है कि हम पटाखे अगली बार के लिए रख लें। इस बार हम जो दिवाली है वो खुशियों वाली दिवाली वैसे ही बधाई दे के या मिठाई खा के ही इस बार त्यौहार मनाएं।
हम्म हम्म। तो Dr. Yogesh Yadav का ये भी कहना है कि इस बार दीपावली में पटाखों से बच के रहना चाहिए, क्योंकि उनसे जो धुआं निकलने वाला है वो जो लोग पहले पॉजिटिव हो गए थे और अब उनका स्वास्थ्य यदि ठीक है उनके लिए भी घातक हो सकते हैं, और जो लोग वास्तव में अभी इस बीमारी से जूझ रहे हैं उनके लिए तो वास्तव में वो जो पटाखों का धुआं है वो बहुत खतरनाक है। इसलिए इस विषय को भी हमें जन जन तक पहुंचाने का प्रयास करना चाहिए कि पटाखे जब स्थितियां सामान्य होंगी उस समय भी छुड़ाए जा सकते हैं, और ख़ासतौर पर शहरी क्षेत्रों में जहाँ की उस धुआं को निकलने के लिए स्थान नहीं मिलता, गलियां बहुत छोटी और संकरी गलियां हैं, वहाँ पर समस्याएं बहुत अधिक बढ़ जाती हैं। डॉक्टर साहब, आपसे जानकारी ये भी चाहेंगे कि जिस समय भारत में या हम कहें कि खासतौर पर राजस्थान में मार्च अप्रैल में जब कोरोना बढ़ा, उस समय क्या उपचार उसका दिया जा रहा था, और आज जबकि हम कह रहे हैं कि उन सब बातों को सात आठ महीने बीत चुके हैं, उसके बाद उपचार में क्या कुछ परिवर्तन आया है या वही स्थितियां चल रही हैं जो पहले थी?
देखिए विवेक जी, ये बीमारी नई है तो शोधकर्ताओं और वैज्ञानिकों को भी जैसे जैसे बीमारी में एडवांसमेंट और रिसर्च हो रहे हैं काफ़ी नई बातें मालूम चली हैं मार्च से लेके अब तक।
जी। जी।
शुरू में ये देखा गया था, आपने कई वीडियो भी देखे हैं कि अचानक रोड पे चलता चलता आदमी गिर गया, एक्सपायर हो गया, बाद में पता चला कि वो तो कोरोना पॉजिटिव था।
जी। जी।
इस इस कंडीशन को बोलते हैं हैप्पी हाइपोक्सिया।
हम्म
हैप्पी हाइपोक्सिया का मतलब हाइपोक्सिया तो है लेकिन वो आदमी उससे कंफर्ट डिस्कम्फर्ट महसूस नहीं कर रहा, कंफर्ट जोन में ही है।
हम्म। नहीं कर रहा। हाँ हाँ।
तो अचानक से उसका सेचुरेशन कम हो जाएगा और वो सीरियस हो जाता है।
मतलब ऑक्सीजन जो है वो अचानक कम हो जाती थी उसमें।
ऑक्सीजन का लेवल तो पहले से ही कम था, लेकिन वो आदमी उसको एडजस्ट कर लेता था ताकि वो फिर एकदम से जब ड्रॉप होता था तब वो उसको मेडिकल एड नहीं मिलती और वो पर्सन एक्सपायर हो जाता है।
हम्म हम्म। जी। जी।
तो जब इस चीज़ को हम प्रत्यक्ष में देखते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि ये आदमी बेसिकली उसके तकलीफ अगर पल्स ऑक्सीमेट्री से चेक करें तो वो घटना होने से पहले उसका सेचुरेशन तो पहले से ही कम होगा, मतलब हाइपोक्सिया तो उसको पहले से ही रहा होगा, लेकिन वो आदमी उसको सांस में दिक्कत उतनी ज़्यादा नहीं होने के कारण से या इग्नोरेंस के कारण से उसको उस चीज़ की कब ऑक्सीजन का सपोर्ट लेने की या भर्ती होने की ज़रूरत उसको महसूस नहीं हुई और उसने ध्यान दिया नहीं, अचानक से ऑक्सीजन का लेवल ड्रॉप हुआ और वो एक्सपायर हो गया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। पहले से रहा होगा। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो ये चीज़ जब हम प्रत्यक्ष में देखते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि आदमी अचानक थोड़ा सा थोड़ी देर पहले तो चल रहा था, अचानक से वो गिर के एक्सपायर हो गया।
जी।
तो हमें लगता है यार ये अजीब बीमारी है, किसी में पता ही नहीं चलता आदमी कैसे एक्सपायर हो रहा है।
शुरू में लोग बड़े भयभीत हो जाते थे इस प्रकार का।
भयभीत हो गए थे कि वो एक दो वीडियो भी ऐसे दिखाए गए थे, लेकिन बाद में पता चला कि इस कंडीशन को तो बड़े आराम से आप टैकल कर सकते हो कि आप अपना ऑक्सीजन सेचुरेशन लेवल चेक करें पल्स ऑक्सीमीटर से।
जी जी। जी। जी।
अगर वो ऑक्सीजन सेचुरेशन लेवल एक लिमिट से ज़्यादा कम है तो आप हॉस्पिटल में एडमिट समय रहते हो जाएं ताकि आपके कोई तकलीफ नहीं हो। तो एक बड़ा परिवर्तन तो ये आया कि हम ये जान गए हैं कि हैप्पी हाइपोक्सिया क्या है, ये कैसे काम करता है और क्या इसके लिए हमें करना चाहिए।
जी। हम्म हम्म।
दूसरी बात, स्टार्टिंग में जब ये नवंबर दिसंबर में बीमारी आई थी चाइना में, तब इसको सिर्फ निमोनिया माना गया, लेकिन अब ये शोधों में प्रमाणित हो चुका है कि ये सिर्फ निमोनिया नहीं है, निमोनिया के साथ में रक्त में कोगुलेशन प्रोफाइल या रक्त थक्के जमने की समस्या भी, माइक्रोथ्रोम्बाई भी बन जाते हैं, डीआईसी हमारी भाषा में इसको बोलते हैं, मल्टी ऑर्गन फेलियर इसमें हो जाता है।
जी। हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो इसमें हमें एनोक्सापारिन इंजेक्शन की जरूरत भी पड़ती है, जिससे जो रक्त में थक्के जमने नहीं देता।
नहीं जमने देता।
तो ऐसे इसके अलावा एक नई समस्या आई है जो अभी हमें पता चली है चार पाँच महीनों में, उसको बोलते हैं साइटोकाइनिन स्ट्रोम।
जी।
स्ट्रोम के नाम से भी आपको समझ में आ गया होगा कि कोई तूफान है।
हम्म हम्म।
तो साइटोकाइनिन एक पदार्थ होता है जो अपना शरीर पैदा करता है, और साइटोकाइनिन एक लिमिट से ज़्यादा पैदा होने से हमारा शरीर हमें खुद को ही नुकसान पहुंचाने लग जाता है। जो हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली है वो हमें खुद को ही नुकसान पहुंचाती है।
हम्म हम्म। जी।
इस चीज़ को साइटोकाइनिन स्ट्रोम बोलते हैं। और ये कुछ साइटोकाइनिन जैसे I L six जिसका नाम है साइटोकाइनिन का, इसकी जांच भी होती है इसकी, जो गंभीर मरीजों को उसको I L six की जांच भी कराते हैं कि ये लेवल आपका कितना है।
जी। जी।
तो वो पदार्थ अगर शरीर में ज़्यादा बनता है तो अपने को स्टेरॉइड जो जीवन रक्षक दवाएं हैं वो हमें यूज़ करके इसमें शुरू में डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि स्टेरॉइड इसमें कोई लाभदायक नहीं है, लेकिन रिसर्च से प्रमाणित हुआ कि स्टेरॉइड इसमें लाभदायक हैं।
हम्म। जी। हम्म हम्म। लाभदायक नहीं है शुरू में।
तो आज आजकल जो स्टेरॉइड काफ़ी सी, जो सीरियस मरीज हैं या जिनमें साइटोकाइन स्ट्रोम जिनमें होता है उनमें ये लाभदायक सिद्ध हुए हैं और जीवन रक्षक भी सिद्ध हुए हैं।
हम्म हम्म। जी।
तो कुछ परिवर्तन जो ये इस तरह के आए हैं, इससे मोर्टेलिटी पहले से घटी है। पहले स्टार्टिंग में मोर्टेलिटी जहाँ चौदह परसेंट थी, मतलब सौ में से चौदह एक्सपायर हो जाते थे, अब वो एक एक परसेंट से भी के आसपास है।
जी। हम्म हम्म। तो जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है वैसे वैसे वैज्ञानिक और चिकित्सक इस विषय में शोध भी कर रहे हैं और वो जो शोध हो रहे हैं उनके कारण, कोरोना के कारण जो मृत्यु दर है उसमें भी अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है। डॉक्टर साहब, जिस प्रकार से हमें जानकारी मिली है कि मार्च अप्रैल से आप भी इसके उपचार में लगे हुए हैं, क्या कुछ विशेष योगदान आपका इस बीमारी को लेकर रहा चिकित्सकों के क्षेत्र में, क्या कुछ विशेष उपलब्धि रही?
हर चिकित्सक का इस बीमारी में विशेष योगदान ही रहा है।
जी।
सारे चिकित्सक फ्रंट लाइन कोरोना वॉरियर के रूप में काम कर रहे हैं और जनता का सहयोग भी इसमें मिला है।
जी। हम्म हम्म।
हम जब कोरोना जब नया नया आया था तो देश में और हमारे राजस्थान में पीपीई किट की काफ़ी कमी थी।
जी।
अब ये ऐसी चीज़ है कि जैसे आप सेना को लड़ने के लिए तो भेज देते हैं, लेकिन हथियार हमें पता ही नहीं क्या काम में लेने हैं।
हम्म। जी।
हमें हमारी आत्मरक्षा के हथियार हमारे पास नहीं थे और उसका कारण जो था वो था कि पहले प्रोडक्शन इतना होता ही नहीं था, कभी ज़रूरत महसूस ही नहीं हुई।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। जी।
अब एकदम से उस ज़रूरत जो महसूस हुई उस प्रोडक्शन को उस लेवल पे ले जाना कि वो आगे इसका अगर आंकड़ों में बात करें तो भारत में पहले पचास हज़ार पीपीई किट पूरे साल में काम आते थे।
हम्म हम्म। जी। एक साल में पचास हजार काम में आते थे।
तो जाहिर सी बात है कि उनका उत्पादन भी पचास हज़ार के आसपास ही होगा।
जी।
अब जब कोरोना आया तो पचास हज़ार नहीं, एक दिन के दो लाख पीपीई किट हमें चाहिए, दो लाख।
एक दिन के दो लाख, एकदम इतना परिवर्तन हो गया।
हाँ भाई, जहाँ भी हेल्थ केयर फैसिलिटी है वहाँ वहाँ हमें पीपीई किट तो पहनने के लिए चाहिए ही चाहिए।
जी। जी। हम्म हम्म।
तो चाहे उस प्राइवेट इंस्टीट्यूट हो, चाहे सरकारी इंस्टीट्यूट हो, चाहे कैस, कैसी भी हेल्थ केयर फैसिलिटी हो, हमारे पुलिसकर्मी हैं, हमारे सफाई कर्मी हैं, उनको भी पीपीई किट की आवश्यकता थी।
हम्म हम्म। जी, सबको आवश्यकता थी। तो आपने क्या कुछ किया इस दिशा में?
तो मैं हमारे आ, हमने इस आवश्यकता को महसूस किया और उस टाइम हमारे जेके लोन में हमारे अधीक्षक डॉक्टर जेके अशोक गुप्ता जी थे, उन्होंने मुझे निर्देश दिए कि हम इस तरह से कुछ कर सकते हैं क्या।
हम्म
तो स्वदेशी पीपीई किट का मैंने उस टाइम उसका अध्ययन किया कि हम कैसे किस मटेरियल से स्वदेशी पीपीई किट जो उच्च गुणवत्ता वाला हो और साथ में कम लागत वाला हो, दोनों चीज़ें हों।
हम्म। कम खर्चे का। जी।
और उसका जो मैटर, अब चूंकि लॉकडाउन था इसलिए चीज़ें मिल नहीं रही थी, जहाँ से हम कहाँ से मंगाएं, क्या करें, ये कई समस्याएं हमारे सामने थी।
हम्म जी। कितने पीपीई किट आपने बनाए होंगे?
मैंने अब तक लगभग छः हज़ार पीपीई किट उस टाइम बनाए थे।
जी।
अब तो उपलब्धता बहुत अच्छी है, अब तो सब अच्छी अच्छी गुणवत्ता के पीपीई किट हमारे देश में ही बनने लगे हैं।
हम्म हम्म। तो हमारे यहाँ कहा जाता है कि आवश्यकता आविष्कार की जननी है, और उस जब आवश्यकता थी पीपीई किट की तो Dr. Yogesh Yadav ने उस समय भी अपना अध्ययन करके और जो कुछ चीज़ें हो सकती थी स्वदेशी आधार पर कम लागत वाली पीपीई किट बनाए, और केवल पीपीई किट बनाए ही नहीं अपितु अनेक स्थानों पर, अनेक अस्पतालों में और हम कह सकते हैं पुलिस अधिकारियों को भी इन्होंने निःशुल्क भी वितरित किए। वास्तव में जो हम कह सकते हैं कि चिकित्सक का एक मूल कार्य है, सेवा का जो कार्य है, उस विषय को, उस विचार को आगे रखते हुए इन्होंने काम किया। डॉक्टर साहब, आपने इस Corona Kal में कुछ रिसर्च भी किए, कुछ शोध भी किए, कुछ सर्वे भी किए। हम चाहेंगे कि आपके माध्यम से दर्शकों तक भी वो नवनीत पहुंचे।
शुरू में जब कोरोना आया था तब हमें भी जो मिल, सूचनाएं मिल रही थी वो या तो लिटरेचर से मिल रही थी या फिर मीडिया से मिल रही थी। तो हम भी ये मान रहे थे कि कोरोना एक सांस में होने वाली तकलीफ़ है, स्वाइन फ्लू की तरह, और इसमें निमोनिया होता है।
हम्म, हम्म।
लेकिन जब कोरोना के मरीज हमने प्रत्यक्ष में देखे तो हमने देखा कि ये तो डाइवर्सिटी ऑफ सिम्टम्स हैं, ज़रूरी नहीं है कि हर बच्चे के निमोनिया ही हो।
जी।
हमें हमारे जेके लोन के अंदर चार पांच ऐसे बच्चे मिले जिनमें पेट में दर्द, उल्टी दस्त थे और वो किसी दूसरे लक्षण के कारण से आए थे और बाद में जाके उनके सांस में दिक्कत पैदा हुई।
हम्म। हम्म।
शुरुआती लक्षण उनके सांस में तकलीफ़ के नहीं थे।
जी।
और तब हमने पाया, रिसर्च में पाया कि कोरोना उल्टी दस्त और बुखार भी करता है।
जी।
और ये शायद सबसे पहले देश में बताने वाला जो ग्रुप था वो हमारे शोधकर्ताओं ने ही बताया कि भाई कोरोना जो है खांसी जुकाम या निमोनिया नहीं है, बल्कि ये सांस में दिक्कत भी करता है, इसमें दौरे भी आते हैं, इसमें उल्टी दस्त भी होते हैं, इसमें पेट में दर्द भी होता है, इसमें बहुत डाइवर्सिटी ऑफ सिम्टम्स हैं।
जी। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। जी।
तो एक तो रिसर्च मैंने ये की थी, कोई तो कोरोना के जो पीड़ित बच्चे जो हमारे एसएमएस मेडिकल कॉलेज में भर्ती हुए थे, उसमें हमारे doctor principal doctor Sudhir Bhandari और डॉक्टर अशोक गुप्ता के निर्देशन में ये शोध किया था।
जी। जी।
इसके अलावा कोरोना में जो लॉकडाउन हुआ उसका जनमानस में बहुत असर हुआ है।
हम्म। हम्म, हम्म।
अलग अलग वर्गों में अलग अलग असर हुआ है।
जी, जी।
एक तो कोरोना के कारण से बच्चों की जो स्कूल बंद हो गई तो उनका वजन बढ़ गया, तो एक सर्वे तो मैंने ये किया था।
हम्म, हम्म। जी।
दूसरा सर्वे मैंने ये किया कि भाई जो कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हैं उनकी वो चूँकि वो युवा वर्ग वाले बच्चे होते हैं और कॉलेज गोइंग स्टूडेंट को घर की आर्थिक स्थिति, लॉकडाउन में क्या होगा, उनकी पढ़ाई का क्या होगा, उनकी सर्विस का क्या होगा, इसकी चिंता भी रहती है।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो उनकी मानसिक स्थिति पे हमने सर्वे किया था तो पाया था कि तीस परसेंट युवा वर्ग डिप्रेशन के शिकार है।
जी।
ये एक इम्पोर्टेंट चीज़ है। इसके अलावा हमने पुलिसकर्मियों की साख और कोरोना योद्धाओं की साख पे भी एक सर्वे किया था।
हम्म, हम्म।
तो जनमानस में आप सेवा करते हो तो आपको जनता आपको सम्मान देती है, तो पुलिसकर्मियों का और कोरोना योद्धाओं का सम्मान भी जनता में बढ़ावा मिला।
सम्मान देती है। तो ये भी हमने उस दौर में देखा कि स्थान स्थान पर कोरोना वॉरियर्स का जिस प्रकार से सम्मान हो रहा था, वास्तव में वो भी अद्भुत है। और Dr. Yogesh Yadav ने जो सर्वे किए, जो शोध किए, उनमें भी कई प्रकार के विषय ये निकल कर आए। उनमें विषय ये भी आया कि लगातार लॉकडाउन में लंबे समय तक घर पर रहने के कारण अनेक लोग अवसाद से भी ग्रस्त हो गए, तो लोगों में आध्यात्मिकता और धार्मिकता भी बढ़ी, क्योंकि उस दौर में जिस प्रकार से दूरदर्शन पर रामायण और महाभारत जैसे धार्मिक धारावाहिक दिखाए जा रहे थे, उनका भी जनमानस पर सकारात्मक असर हुआ। डॉक्टर साहब, छोटे बच्चे खासतौर पर जो विद्यालय में जाने वाले हैं, आठ वर्ष के, दस वर्ष के बच्चे इंतजार कर रहे हैं कब दोबारा विद्यालय खुलेंगे, कब वो दिन, पुराने दिन लौटेंगे, और वो पुराने दिन ऐसा लगता है लौटेंगे वैक्सीन के आने के बाद। क्या कुछ स्थिति है, बहुत संक्षेप में जानना चाहेंगे वैक्सीन को लेकर।
वैक्सीन अभी थर्ड स्टेज में कई जगह ट्रायल इसके चल रहे हैं और उम्मीद है कि जनवरी फरवरी तक वैक्सीन आ जाएगी।
जी।
हमारी सरकार काफ़ी डाटा इकट्ठा कर रही है और जैसे ही वैक्सीन आती है सबसे पहले हिंदुस्तान में मिलेगी, हमें उम्मीद है।
जी। तो आ, ये सकारात्मक सोच है और ये उम्मीद भी है कि बहुत जल्दी ही वैक्सीन आ जाएगी। कार्यक्रम अंतिम चरण में है। डॉक्टर साहब, आपसे जानना ये चाहेंगे, जिस प्रकार से त्योहारों का समय है, अलग-अलग प्रकार की मिठाइयाँ, भोजन, ये सब चीज़ें भी रहती हैं, और ये जो समय है, इस समय में डेंगू, मलेरिया, स्वाइन फ्लू, इस प्रकार की भी अनेक बीमारियाँ आती हैं। कोरोना एक तरफ है, क्या किस प्रकार से बचाव रखना चाहिए, दर्शकों के लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
आप सबसे मेरा यही अनुरोध है कि अभी हमें आउटडोर में देखने को भी मिलता है कि कोरोना ने बाकी बीमारियों को लगभग छिपा दिया है। हमारे बीमारियां तो वही हैं, लेकिन उनकी जो जागरूकता है, उनका जो डर है वो निकल गया है। हम आज डेंगू से परेशान नहीं होते, लेकिन हमें पता है कि डेंगू का जो मच्छर है वो हमारे आसपास ही पनप रहा है। तो जैसे डेंगू कर हर साल कहर बरपाता है, स्वाइन फ्लू अभी आने वाला है, सर्दी बढ़ रही है तो जुकाम खांसी बच्चों में बढ़ रही है, तो हम हमारे बच्चों में ये जो और बीमारियां हैं इनका भी हम ध्यान रखें।
जी।
जितने कपड़े आप पहनते हैं, एक सीधा सा सिद्धांत ये है जुकाम खांसी से बच्चों को बचाने का कि जितने कपड़े आप पहनते हैं उससे एक ज़्यादा बच्चे को पहनाएं।
जी। जी।
ठीक है, होता उल्टा है, हम जो है रात को पंखा चला देते हैं, रात को गर्मी होती है, सुबह आके ठंड हो जाती है, बच्चा सुबह जुकाम से पीड़ित मिलता है।
जी।
हर खांसी जुकाम कोरोना नहीं है, कोरोना चल रहा है, लेकिन दूसरी बीमारियों का भी ध्यान रखें।
हम्म, हम्म।
हमारे आसपास जो मच्छर जहाँ पनपते हैं वहाँ डेंगू के मच्छर पनपने नहीं पाएँ, उसका हम ध्यान रखें। और कोई भी हमें तकलीफ हो तो तुरंत हम डॉक्टर से मिलें।
जी। तो Dr. Yogesh Yadav का कहना है कि कोरोना तो, कोरोना का दौर तो ये चल ही रहा है, लेकिन Tyohar का समय है, सुबह शाम जिस प्रकार से तापमान में अंतर आता है उस समय छोटे बच्चों का विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है और ध्यान रखने की आवश्यकता है किस प्रकार के लक्षण हैं। यदि लक्षण कुछ अलग प्रकार के नज़र आते हैं तो जांच करवाने में भी किसी प्रकार का डर नहीं है, चिकित्सक से भी सलाह ले सकते हैं। और जिस प्रकार से पांच विशेष सावधानियां इन्होंने पंचदिवसीय महापर्व पर रखने की बात कही, उसका भी हमें ध्यान रखना चाहिए। डॉक्टर साहब, आप हमारे स्टूडियो में पधारे, आपने बहुत अच्छी-अच्छी जानकारियां दी, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार।